फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं सब फ्रेंड्स के साथ शेयर कर रही हूँ aloo pyaz k pakoray. Ramzan हो और पकोड़े ना बने ये तो कैसे हो ही नहीं सकता। और बहुत ही मज़े के बनते हैं, बहुत ही जल्दी बनते हैं और बहुत ही ज़्यादा यमी बनते हैं। आप सभी बनाइएगा और मुझे बताइएगा कि आप सबको ये कैसे लगी हैं। उससे पहले प्लीज़ मेरे फ्रेंड्स मेरे चैनल को कर लें सब्सक्राइब। मैंने इसके लिए लिए हैं आलू तकरीबन एक कप, अच्छे से धो के मैंने इन्हें पानी के अंदर रखा था ताकि ये काले ना हो। और ये मैंने लिया है प्याज, ये भी तकरीबन एक कप है। और स्पाइसेस में मैंने इस्तेमाल किया है नमक है, लाल मिर्च है, chat masala है और garam masala है और ये besan. जितना मुझे चाहिए होगा मैं उतना ही इसमें इस्तेमाल कर लूँगी। और इसके अलावा मैंने लिया थोड़ा सा पानी और हरी मिर्च मैंने लिया, वो मैं पहले भूल गई थी लेकिन मैंने कहा चलें आपको बता दूँ। सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी आलू प्याज और अब हम इसमें डालेंगे स्पाइसेस। आपको जितना पसंद है उतना आप ले सकते हैं। मैंने इसमें तकरीबन लिया है वन टेबल स्पून। और ये है ग्रीन चिली हरी मिर्च जो कि मैं आपको पहले बताना भूल गई थी, और ये भी मैंने वन टेबल स्पून ही डाला है। अच्छी तरह से मैंने इसको पीस लिया और फिर मैंने इसको शामिल कर दिया। अब हम अच्छे से इसको कर लेंगे मिक्स। इतनी अच्छी तरह से हमने इसको मिक्स करना है। सबसे पहले हम इसे बहुत अच्छे से करेंगे मिक्स, और मिक्स करने के बाद जब हम देख लेंगे कि बहुत अच्छे से ये मिक्स हो गया। मिक्स खैर बहुत दफ़ा मैंने बोल दिया। तो इसमें मैं शामिल करूँगी besan, और तकरीबन मैंने पहले इसमें शामिल किया है फाइव टेबल स्पून। आप देख लीजिएगा कि आपके आलू और प्याज कितने हैं, उस मुताबिक आप शामिल कीजिएगा। लेकिन आप फ्रेंड्स शामिल कीजिएगा वन वन टेबल स्पून करके, क्योंकि अगर कम हुआ तो हम उसमें ज़्यादा डाल सकते हैं, अगर ज़्यादा हो गया तो फिर हम कम नहीं डाल सकते। इसलिए आप वन वन टेबल स्पून करके इसमें ऐड कीजिएगा। मुझे अंदाज़ा है, इसलिए मैंने इसमें डायरेक्टली जो है वो शामिल कर दिए थे फाइव। अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ तकरीबन फोर टेबल स्पून और अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी। जब हम देख लेंगे बिल्कुल अच्छे से इसमें मिक्स हो गए हैं और थोड़े थोड़े से ड्राई हो रहे हैं besan हमारा, तो फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और फिर इसको मिक्स करेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा और besan. और हम देख लेंगे कि हमारे जो आलू प्याज हैं वो आपस में मिक्स हो रहे हैं, बिल्कुल अच्छे से ये मिक्स हो गए हैं। इट्स मीन ये हमारा जो बैटर है पकौड़ों का ये बिल्कुल रेडी हो चुका है।
अब मैं सबसे पहले मीडियम फ्लेम पे मैंने अच्छे से कढ़ाई को मैंने गरम किया है तेल डाल के, और फिर मैं लो फ्लेम पे जो है वो पकौड़ा बना रही हूँ। और यानी कि आपने लो टू मीडियम करना है, पहले आप लो करेंगे, जब अच्छे से उनको कलर आ जाएगा तो आप उनको टर्न कर दें और फिर थोड़ी सी जो आंच है वो आप ज़्यादा कर दें, मीडियम पे कर दें। एकदम से अगर बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो उससे ये होगा कि आपके पकोड़े अंदर से कच्चे रह जाएंगे और कच्चे पकोड़े बहुत ज़्यादा बुरे लगते हैं, इसलिए आप एहतियात से बनाएं। और बहुत उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। मेरे साथ मज़ीद बने रहिए मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए, और अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। अल्लाह हाफ़िज़।